मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कल राजधानी रायपुर में सिकल सेल संस्थान सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का भूमि पूजन किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि पिछले साढ़े चार साल में स्वास्थ्य विभाग में अभूतपूर्व कार्य हुए हैं। उन्होंने कहा कि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के रूप में राज्य के सिकल सेल संस्थान का उन्नयन होगा। इससे सुविधाएँ बढ़ेंगी और शोध कार्यों में तेजी आएगी।
आज यही काम अब इसमें भी सिकल सेल में भी, क्योंकि पहले प्रेजेंटेशन दिखाया गया था जिसमें दो दिन का समय लगता है, फिर एक दिन का समय लगता है, अब तो घंटे भर और अब तो पाँच मिनट पाँच मिनट के भीतर में आपको ये से रिपोर्ट आ जाएगा वहीं के वहीं कि आपको ये सिकल सेल है कि नहीं है। और जब आपको स्कूलों में व्यवस्था हो जाए, गाँव में व्यवस्था हो जाए, मोहल्ले में व्यवस्था हो जाए, तो यदि बाल्यकाल से पता चल जाए कि इस बच्चे को ये वाहक है कि इस, इसको बीमारी है, इसकी जानकारी हो जाए तो ट्रीटमेंट की व्यवस्था की जाए, की जा सकती है। और आज ये सेंटर का जब शिलान्यास करते हैं, कर रहे हैं, तो ये उम्मीद करते हैं कि ये हमारे देश का सबसे बढ़िया सिकल, सिकल सेल्स का सेंटर बनेगा, जिसका लाभ हमारे प्रदेश के लोगों को तो मिलेगा ही, देश को भी मिलेगा, दुनिया को भी मिलेगा। तो बहुत महत्वपूर्ण कदम छत्तीसगढ़ शासन के ओर से, स्वास्थ्य विभाग की ओर से उठाया गया है।
स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंहदेव ने बताया कि इस सेंटर में आने वाले समय में मरीजों के हित को ध्यान में रखते हुए सभी प्रकार की आधुनिक सुविधाओं की उपलब्धता होगी। यहाँ 100 बेड की सुविधा होगी, जिसमें आपात चिकित्सा, ओटी, आईसीयू, ओपीडी, पुरुष महिला वार्ड और बच्चों का वार्ड बनाया जा रहा है। संस्थान में जेनेटिक लेवल रिसर्च के लिए विभिन्न प्रकार के लैब होंगे, जिससे इस बीमारी के इलाज से संबंधित शोध कार्य किया जा सकेगा।
केंद्रीकरण की बात पहले हम लोग सुनते थे कि रायपुर में ही टेस्ट होता है और पूरे प्रदेश से लोग लगभग रायपुर आते हैं। मुख्यमंत्री जी के माध्यम से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से समस्त जिला अस्पतालों में सिकल सेल के टेस्ट की व्यवस्था लागू कर दी गई है। अगले चरण में हर सीएचसी में ये उपलब्ध हो जाएगा और अगला हमारा टारगेट रहेगा कि हर पीएचसी में, सब हेल्थ सेंटर में और ट्रेनिंग करने के बाद मितानिन के माध्यम से भी हम ये काम कर सकते हैं।
इस संस्थान का निर्माण लगभग तीन एकड़ क्षेत्रफल में होगा, जिसकी लागत करीब 48 करोड़ 12 लाख रुपए होगी। इस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में विश्व स्तरीय सुविधाएँ उपलब्ध होंगी। ये पहल न केवल प्रदेश के लोगों के लिए बल्कि सीमावर्ती राज्यों के लिए भी लाभप्रद होगी।